जैवीन साथियों साथियों आज दो महीने के बीच मैं आप लोगों के बीच में आई हूँ पुलिस का लगातार हमारे घर पे आना जाना बना रह रहा है तो कि आप जान रहे होंगे कि 10 सक्टूबर को हमने अंदोलन किया और वो अंदोलन में ये मांग था कि प्रतेक भुमही परिवार को एक-एकड जमीन दिया जाए प्रतेक जाती धरम के ब्यक्ति को निशूलक सीखिस्सा दिया जाए प्रतेक जाती धरम के बच्चे के लिए असना तक तक एजुकेशन फ्री हो इस तरह से हमारी कुछ मांग थी कुछ दिमांद था सरकार से पिछले कई सालों से हम अंदोलन करते आ रहे हैं 17 दिसंबर को देखेंगे 17 मार्च को देखेंगे इस तरह से हम अंदोलन करते आये 17 दिसंबर को अंदोलन किये गोरगपुर में लाखों के संधिया में 17 मार्च को भी किये और हम 10 अक्टूबर को डेरा डालो घेरा डालो के तह भी हुआ 25-26 लोगों पर फ्यार हुआ है उस गत्विदियों को ले करके बहुत पूली प्रतारिक भी किया सवाली आप लोगों के बीच में आने का एक यह है कि हमने किसी का हत्या नहीं किया अमेटकर जन्मोर्चा का कोई भी पदारिकारी माननी सरोड को माननी डाला जी किसी क साथ यह को जिल में रखा गया हमारे घर पर अप 항ного बताव है मेरे बाया को उठाव मेरे विचाओ को ठाव मेरे दोबजे 10 пой 2-30 कि पशने के अभी वह का न हैो ऑप हमोगों चली रहा है कि थोड़ा कम हो गया अभी दो दिन पहले भी पुलिस एमारे घर पे गई ती सात्यो सवाल ये है आप सभी लोगों से सवार में ये करना चाहरे हूं कि ये हमारे हाथ में तीन आप देख रहे होंगे नजदिक से में दिखाने के कोशिश करूँगी तीन दिसंबर का ये एक तीन दिसंबर का ये अख़बार है और इस अख़बार में आप देखेंगे कि मोधी जी का योगी जी का दावा भी है करने का तक इनThe Cane कि संत यूफीर नगठ जो सरकार बड़े-बड़े दावा करती है बेटियों को बचाने के लिए बेटियों को पढ़ाने के सीमा गौतम अगर गरीबों के लिए लड़ती हैं तो उनके घर पे पुलिस की टांडों गिरवाया जाता है नाम जद फायार किया जाता है साजिस के तहट एक सडियंत्र गढ़ा जाता है कि उनको जान से मारने की कोशिस में सीमा गौतम समेत कम से कम 28-30 लोगों पर फायार दर की बच्ची के साथ रेप किया गया है उसी नगर में पांच साल के बच्ची के साथ रेप किया गया है यह तीन तारिक का अख़बार है तीन दिसंबर का अख़बार है और आप यह अमर उजाला में यह निकला है आप गोरभपुर के अमर उजाला में निकला हो सकता कि आप जहां भी देख रहे होंगे गुरभपुर की नियूज देखेंगे तो आपको पता चलेगा और मैं बताओं महराज गंज में 20 वर्षी है बच्छी के साथ 21 के साथ रेप पिया गया मतलत तीन दिसंबर को तीन लोगों के साथ रेप सड़े चार साल के बच्छी के साथ 5 साल के कुले रावी के साथ 20 साल कर अब यह बटाईए एक दीन में यह अमर उजला मैं अपने घर से नहीं कह खाता है कि तीन तीन लोगों का इस सरकार से, इस सरकार में बैठे लोगों से, इस सिस्टम में बैठे लोगों से सवाल है, उन तमाम लोगों से सवाल है, कि ये सरे चार साल की बच्ची, पांच साल की बच्ची, किसका गुनाती है, किसका घर पोड़ दी है, किसके घर में डाका डाल दी है, किसके घर में ऐसा क्या काम कर रही थी जो लोगों में जो भेडियों में आफ़ता रही थी साथियों बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ये नारा है ये उनके मुझे पे कालिक है जो लोग ये नारा दे रहे हैं और जो लोग साम से कहते हैं इन्हें हमने बेटियों के लिए काम किया ये बेटि दस लोगों की दस हमारे बच्चियों के साथ रेप होता है, तो मुश्किल से एक बेटी का फ़यार होता है, और जहां सौ बेटीों के फ़यार दर्ज होते हैं, वहाँ मुश्किल से दस बेटियां कोट तक जा पाती हैं, नहीं तो उनके उपर इतनी दबाव बनाया दा के तरफ से कि कुछे फैयार तक कुछे फैयार से पहले ही मेरे पास बहुत सारे केसे का उधारण है कि कुछे फैयार होने तक कुछे फैयार होने से पहले ही उनको इतना दबाव बनाया जाता है कि घर में मार दालेंगे घर में फूख देंगे परिवार को मार देंगे इनको कर करतेंगे यह सारे दबाव बना करके केस को खतम कर दिया जाता है विडित का मुझ बंद कर दिया जाता है यह आप लोगों से भी छूपा नहीं है यह तीन केस यानि तीन दिसंबर 2023 का तीन केस एक दिन में दर्ज हुआ है तो आप बताइए सोचिए कि कि इतने केस दर्ज हो रहे हैं सवाल सिर्फ मौझूदा सरकार से नहीं है साथियों सवाल उन अंधभक्तों से मैं करना चाह रही हूं जो जाती के नाम पे धरम के नाम पे वोट मांगते हैं जब कोई सीमा गौतम जैसे सरोड कुमान निराला जैसे नीलम बहुत जैसे निर्देश सिंग जैसे लोग रामु सिद्धार डाक्टर रामु सिद्धार जैसे लोग समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं तो जाती के नाम पे भीख मांगने चंचागिरी करने जाती के नाम पे ओट मांगने चले आते हैं जाती के नाम पे कैडर चलाने लगते हैं कि तुम मेरी जाग को मेरे लिए काम करो तुम मेरे जाग को मेरे धरम को मैं उन जाती धरम के लोगों से कहना चाहरे हूं खास करके ब बहें जी के अंदभक्त deciding कोई समास के लिए लड़ता है बेरे साथ तो बहुत सारे चीजेस तरह से होती हैं कि जब मैं काम करती हूं तो बहुत सारे अंदभकत सब्सक्राइब क states on my father, what are you? जो बहन जी के नाम पर भीख मांगते हैं घरमे बैट करके ट्यूट कर देते हैं घरमे बैट करके वाट्चप पर बैट करके चारा लाइन लिग देते हैं वो कहां है इन केस में कोई बताएगा कोई अपडेट देगा कोई भी अंदभक्त जो बहन जी के नाम पे जाती के नाम पे बहुजन समाज के नाम पे खास करके बहुजन समाज पिछड़े समाज के नाम पे ये बेटियां जो तीनों बेटियों का रेप हुआ है ये पिछड़े समाज की भी हो सकती है दलिस समाज की भी हो सकती है कोई अंधवक्त हमें बताएगा कि इस केस में तुम्हारी बेहन जी या तुम क्या कर रहे हो इन बेटियों को नयाय दिलाने के लिए तुमने क्या किया हमको कोई अपडेट देगा कोई बताएगा अगर बताने की हैसियत ना हो तो फाल्टू में किसी के पोस्ट पर किसी के काम पर कमेंट मत करो साथियों ऐसे अंधभक्तों से भी सवाल करने की जरूरत है सतर करने की जरूरत है कि तिन तिन लोगों के साथ रेप हुआ है सड़ी चार साल की बच्ची पांच साल की बच्ची बेहन ठीका कर रही हैं ओट मांगने आएंगे इन बच्चियों को नयाय दिलाने के लिए कितने अप्लिकेशन लिखे गए कितने नारे लगाए गए कितने सोशल मेडिया को वाय अप्लिकार नारे लायक है जो अंधभक्ति करते हैं जो जाती के नाम पे अंधभक्ति करते हैं काते हैं चोट मांगने के लिए बेहन जी के नाम पे चले आते हैं कि वोट दे दो और इन वेटियों को नयाय गों दिलाएगा साथियों मैं और समर्थ हूं क्योंकि आप लोग जान रहे हैं मुझे बहुत कष्ट है मुझे बहुत पी रहा है मैं नहीं जा सकती समाज में मैं नहीं जा सकती घर से बार नहीं निकल सकती क्योंकि जैसा मैं बता रहे हूं कि पुलिस अभी भी हमारे पीछे पड़ी हुई ह अभी हमारा जवानत नहीं हुआ है लेकिन मैं बोलने के लिए बहुत मजबूर हो गई हूँ कल से यह पेपर में देख रहे हूं कल से मैं सोचल मिडिया भी चेक कर रहे हूं किसी भी अंदभग तका किसी भी माया भाग तका एक भी अंदभग तका पोउस्ट नहीं आया कि इस केस में हम कुछ कर रहे हैं उन बेटियों के लिए कुछ कर रहे हैं ऐसे गदारों से भी हमें सौधान रहने की जरूरत है सातियों सिर्फ वोट के लिए सिर्फ जाती के लिए ये लोग आते हैं ऐसे लोगों को जूतों के माला पहनाने के लायक नहीं लोग सातियों आप पांक साल की बच्ची साड़े चार साल की बच्ची के साथ इस तरह से घिनावना हो रहा है आप बड़ी बच्चीयों को तो कहते हैं कि स्कॉट पहनती है ये पहनती है वो पहनती है ये चार साल की बच्ची सड़े चार साल की बच्ची को क्या पहना होगे इन चार साल की बच् बच्त जो है वो जुजजब देख रहे हैं है है जुजब तमाशा देख रहे हैं मैं कली से देख रहे हूं कि आपडेट नहीं आए आभी तक कि हां Social media पे चाहे हां उनके घर गए चाहे हुझ कर रहेए हैं लिगों करोगे जुनाओं जुनाम के टाइप इन वेटियों को चुनाओं के टाइप बचाऊगे साथीओं इन दलालों से भी सौधान रहने की जरुरत है इन दलालों को भी पहचानने की जुरत है. यह सिर्फ चुनाव में दिखाई देते हैं चुनाव में वाट्चप पर फेस्बूक पर काईडर चलाते हैं हकीकत में नहीं चलाते हैं इसलिए आप सभी लोगों से आग रहे हैं जो भी इनके आसपास हैं इनकी मदद करें आरोपियों के कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की सब्सक्राइब देखना मत भूलिएगा जय भारत जय समिधान नमबुद्धा है दन्यवाद है आर्थिक समस्या से गुजर रहा है अगर आप भूजन समाज में बाबा साहिप अमेटकर और तथागत बुद्ध की विचार धारगों अधिर से अधिक लोगों तक पहुचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग परदान करें ताकि हम अपने चैनल के मात्यम से देश की दे में जमा करा सकते हैं खाता धारत गौतम रतना खाता संख्या तीन एक छे नौ पांस साथ छे आठ छे पांच एक आई अफसी कोड़ स्बी आइन शुन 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 शे शुन पीन तीन शे बैंक भारती स्क्रीट बैंक मैं गौतम रतना आपका बहुजन फिल्म प्रोड़क्शन में स्वागत करता हूँ और आप हमारे प्रोड़क्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं और आपको फिल्म से रिलेटिड कुछ भी प्रोडेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेट अप है जिसमें फिल्म कैमरा है शुटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है सारा A2Z एक ही जगे पर आपको हमारे यहां पर मिल जाएगा तो दोस्तों आप हमारे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 981 00-85714 और 851-000-5714 हमारे वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं gautamfinzproduction at the rate gmail.com और धन्यवादा